Hello everyone. From the last one lecture we already started the topic of a transformation in conformal mapping. So conformal mapping के अंदर जो बेसिक elementary transformation है ये चार, translation, rotation, magnification and inversion. So mid exam से पहले हमने इन्वर्जन के बारे में देखा था, दो तीन एग्जाम्पल। कल के वीडियो में जो प्रीवियस वीडियो था उसमें हमने ट्रांसलेशन के बारे में पढ़ा था। आज हम देखेंगे रोटेशन के बारे में, गेटिंग सॉरी, आज हम देखेंगे पहले मैग्निफिकेशन, देन रोटेशन पे आएंगे। सो मैग्निफिकेशन जो है उसमें क्या होता है वो मैंने बताया था आपको, एक ये फिगर के थ्रू सभी में क्या होता है वो मैंने बताया था, लेकिन थोड़ा ओवरव्यू देता हूँ। ये जो फिगर है, ये मैं जो अभी बता रहा हूँ स्क्वायर करके, ये जो है वो है जेड प्लेन के अंदर। सो जेड प्लेन के अंदर जो भी पॉइंट है, मतलब ये सारे जो पॉइंट है उनको हमें मैप करना है, ट्रांसफॉर्म करना है, कौन से प्लेन के अंदर, डब्ल्यू प्लेन के अंदर। और यहाँ पे जो ट्रांसफॉर्मेशन कौन सा यूज़ करना है वो इम्पोर्टेंट है। हम, अ, W equal to one by Z लेते थे किस में, इन्वर्जन में। सो यहाँ पे क्या आएगा, वैसे ही ट्रांसफॉर्मेशन आएगा W equal to alpha Z. अब कोई बुक में लिखा हो W equal to C Z, so alpha की जगह पे कोई बात सी लिखा हो, कुछ और लिखा हो नोटेशन, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ है नहीं। सो अल्फा एक क्या है या सी क्या है, एक रियल वैल्यू है, गेटिंग। सो ये क्या होगा, ये जेड के जो पॉइंट है उनके साइड अल्फा की जो भी वैल्यू होगी ये वो क्या हो जाएगी, मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो उसको बड़ा कर देगी, मैग्नीफाई कर देगी, मतलब हम बोले तो जूम कर देगी। सो यही जो स्क्वायर मैंने बताया जेड प्लेन के अंदर, वो ट्रांसफॉर्मेशन हम करेंगे मैग्नीफिकेशन, तो वो क्या हो जाएगा, बड़ा हो गया। That depends upon the value of alpha. अब वन से बड़ी वैल्यू होगी अल्फा की तो वो जूम करेगा, मैग्नीफाई करेगा, मतलब बड़ा हो जाएगा। और अल्फा की वैल्यू जीरो या वन के बीच में होगी तो वो छोटा हो जाएगा। ओके, सो ये मैग्नीफिकेशन में होता है। सो <clears throat> मैग्नीफिकेशन के बारे में ये बेसिक है, मैंने बोला कोई बुक में सी भी लेते हैं। सो डब्ल्यू इक्वल टू क्या है, सी जेड। सो जेड यहाँ पे एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, जेड इक्वल टू हम क्या लिखेंगे, X plus I Y, iota Y. Okay, so Z equal to क्या होगा, X plus iota Y. C एक रियल नंबर है। ओके, यहाँ पे लिखा देखो, C is greater than zero is a real, zero से बड़ी होगी वैल्यू।
और ये W जो है वो क्या है, u plus iota v। So यहाँ पे c हो या अल्फा हो, कुछ भी हो, कुछ भी आप लिख सकते हो। So W equal to C Z, W equal to, देखो यहाँ पे क्या है, W की जगह पर हमें यहाँ पे ये इक्वेशन में ट्रांसफॉर्मेशन जो दिया है उसमें क्या रखना है, u plus iota v, and z equal to क्या रखना है, x plus iota y। Okay, then imaginary and real part को हमें क्या करना है, कंपेयर करना है। ओके, ये यहाँ पे रख दो तो ये, ये इक्वेशन आएगा, वैल्यू यहाँ पे रखेंगे W एंड Z की तो ये आ जाएगा, राइट। सो यहाँ पे ब्रैकेट को ओपन करो तो u equal to क्या आएगा, c x, and v equal to आएगा सी वाई। तो ये रियल एंड इमेजनरी पार्ट को कंपेयर कर दिया, मतलब हमें करना क्या है, u and v को हमें x एंड y के फॉर्म में लिखना है दोनों। अब ये दोनों को हम मतलब ड्रॉ करेंगे w प्लेन के अंदर, तो मैपिंग हो गया with transformation of magnification. So हम उनके बेस पे एग्जांपल देखेंगे आज, एक या दो। तो एक एग्जांपल है GTU एग्जाम में पूछा हुआ है, एक सिंपल सा एग्जांपल है ये, फाइंड एंड स्केच। मतलब यहाँ पे जो ट्रांसफॉर्मेशन होगा ना, तो यहाँ पे स्केचिंग करना ज़रूरी ही है, क्योंकि जेड प्लेन के अंदर जो भी दिया है उसको मैप करना है हमें डब्ल्यू प्लेन में, तो वो बताना तो पड़ेगा ही, वही इंपॉर्टेंट है, राइट। और उसमें भी मेन थिंग है, यहाँ पे देखो डॉट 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 की है, मतलब जो भी एरिया आता है ना, रीजन, वो बताना इंपॉर्टेंट है। सर्कल ड्रॉ करके आओ तो वो इतना काफ़ी नहीं है। मैंने मिड एग्जाम के बाद का जो पहला वीडियो है, मिड एग्जाम का सॉल्यूशन देखा था, उसमें भी मैंने बोला था। So find and sketch the image of the region. अब किसकी करना है, देखो modulus of z greater than one. तो हम पहले क्या करते हैं, उनको पहले सॉल्व कर देते हैं। सो देखो modulus of z greater than one का मतलब क्या होता है, z क्या होता है हमारा, x प्लस आयोटा y। अब मॉड्यूलस z का मतलब क्या होगा, वही स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, x square plus y square. Okay, iota नहीं आएगा यहाँ पे। तो मॉड्यूलस z ग्रेटर देन वन है, तो मॉड्यूलस z की जगह पे हम क्या लिखेंगे, ये square root x square plus y square greater than one. अब दोनों साइड पे हम क्या ले लेंगे, स्क्वायर ले लेंगे, तो वन का स्क्वायर तो वन ही रहेगा, लेकिन ये जो स्क्वायर रूट है वो निकल जाएगा, तो क्या रहेगा, only x square plus y square greater than one, ये आया।
कहाँ से आया? जो ये रीजन हमें दिया है ना जेड प्लेन के अंदर, वहाँ वहाँ से हमने स्टार्ट किया तो ये इक्वेशन आया। अभी ये इक्वेशन क्या है देखो तो x square plus y square equal to one लो तो ये एक सर्कल का इक्वेशन हो गया। विथ रेडियस क्या हो जाएगी, यहाँ पे ये वन का आर स्क्वायर है तो वन ही हो जाएगी, एंड सेंटर क्या होगा, जीरो जीरो होगा। सो ये जो हमें कंडीशन दी है एक्चुअली वो क्या है, एक सर्कल दिया है with centre zero zero and radius one. तो हम क्या करेंगे, जेड प्लेन के अंदर क्या आता है, ये X axis and Y axis. So zero zero है तो सेंटर में से हम रेडियस वन का एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे कुछ मेज़र नहीं करना है कि भाई रेडियस वन रेडियस टू इतना, बस ऐसा ही अप्रोक्सीमेट हमें ड्रॉ करना है। अब कंडीशन क्या दी है देखो, modulus z greater than one दिया है ना। सो जो भी रीजन है ना दिया है वो क्या है, exterior part of the circle. Radius one का ये सर्कल हो गया। अब ग्रेटर देन वन है मतलब ये सर्कल के बाहर का ये जो डॉट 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 दिखाई दे रही है आपको, एक्चुअली वो हमारा रीजन है दिया हुआ। ओके, ये जो डॉट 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 दिख रही है वो हमारा रीजन दिया हुआ है, ये सर्कल के बाहर का। So exterior of the circle, इसका मतलब होता है मॉडुलस जेड ग्रेटर देन वन का। सो ये ग्रेटर देन वन दिया है ना, तो ये जो है वो सर्कल वन रेडियस का है, तो वन से बड़ा, तो ये रीजन हमें दिया हुआ है। अब उनका हमें डब्ल्यू प्लेन में ट्रांसफॉर्म करना है, इमेज बनानी है। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन देखते हैं। अंडर दी ट्रांसफॉर्मेशन कौन सा दिया है देखो, W इक्वल टू क्या दिया है, फोर जेड। सो एक हम बोले तो यही हो गया W equal to C Z, ये अल्फा जेड। ओके, सो ये रियल वैल्यू क्या दी हुई है हमें, फोर। सो जेड में, जेड प्लेन के अंदर जो भी ये पॉइंट है वो फोर से मल्टीप्लाई हो गए और मैग्नीफाई होके यहाँ पे डब्ल्यू प्लेन के अंदर हमें मिलेंगे। गेटिंग? अब हम क्या करेंगे, जो ट्रांसफॉर्मेशन दिया है वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। W इक्वल टू क्या है, फोर जेड। सभी ट्रांसफॉर्मेशन में यही करना है। W इक्वल टू क्या रखना है, u plus iota v, and z की जगह पर क्या रखना है, x plus iota y. Then bracket को ओपन कर देना है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, four x plus iota four y, और राइट साइड क्या है, u plus iota v है, राइट। अब हम क्या करेंगे, रियल एंड इमेजिनरी पार्ट को कंपेयर करेंगे। तो लेफ्ट साइड पे रियल पार्ट कौन सा है, ये u, और राइट साइड पे क्या है, फोर एक्स। तो u इक्वल टू क्या आ जाएगा, फोर एक्स आ जाएगा। सिमिलरली इमेजिनरी पार्ट मतलब आई के साथ जो होगा वो, तो ये v है लेफ्ट साइड पे, राइट साइड पे क्या होगा four y. So v equal to क्या हो जाएगा हमारा फोर वाई, सिर्फ कंपेयर करना है। सो यहाँ से हम क्या करेंगे, u का एंड v का x एंड y के फॉर्म में हमें इक्वेशन मिल गया। ओके, तो हम दो तरीके से कर सकते हैं, ऐसा है नहीं, लेकिन क्या करेंगे हम यहाँ पे x इक्वल टू क्या लिख सकते हैं हम u by four, and यहाँ से y इक्वल टू क्या लिख सकते हैं v by four. तो यही हमने जो ये मॉड्यूलस z ग्रेटर देन वन से स्टार्ट किया था तो ये आया था ना। तो यहाँ पे x एंड y की वैल्यू रख देते हैं u एंड v के फॉर्म में। तो x स्क्वायर यानी क्या हो जाएगा u square by four square मतलब sixteen, similarly plus y square, तो ये v इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा वी स्क्वायर बाई सिक्सटीन, तो ये आ गया। अब ये सिक्सटीन को राइट साइड लेके जाओ तो इक्वेशन क्या आएगा हमारा u square plus v square greater than sixteen. That means ये u एंड v के फॉर्म में हमारा इक्वेशन आ गया, ये x एंड y के फॉर्म में दिया हुआ था, ये जेड प्लेन के अंदर, ये डब्ल्यू प्लेन में हमें मिल गया। अभी इनको हमें क्या करना है, ड्रॉ करना है। तो कैसे ड्रॉ करेंगे, डब्ल्यू प्लेन है तो u एंड v आएगा, तो ये x की जगह पे क्या आएगा u, एंड ये y की जगह पे क्या लिखना है v। तो ये जो है u square plus v square equal to, उसको हम इस तरह से लिख सकते हैं फोर स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पे रेडियस क्या हो जाएगी आर स्क्वायर मतलब फोर हो जाएगी, ये आर स्क्वायर तो आर की जगह पर क्या है फोर। तो अभी जो भी सर्कल आएगा वो फोर से मल्टीप्लाई होके आएगा, सॉरी रेडियस विथ फोर आएगा। और यहाँ पे सेंटर भी क्या होगा जीरो जीरो। ओके, शिफ्ट नहीं हो रहा है, यहाँ पे मैग्निफिकेशन करना है तो वो उसकी पोजीशन वहीं पे रहेगी, वहीं पे होके वो बड़ा होता जाएगा। ओके, सो यहाँ पे फोर टाइम मल्टीप्लाई किया है ना, तो फोर टाइम ज़्यादा हो जाएगा। सो अभी हम दो ड्रॉ करेंगे यहाँ पे सर्कल, तो जीरो जीरो है सेंटर, तो सेंटर पे से कितनी रेडियस का फोर, तो ये फोर रेडियस का मतलब इनसे बड़ा हो गया। और यहाँ पे क्या है ग्रेटर देन सिक्सटीन है, सो ग्रेटर देन रेडियस क्या है सिक्सटीन, मतलब हम लिख सकते हैं ग्रेटर देन फोर स्क्वायर, जो भी सर्कल है वो, तो रेडियस फोर से बड़ा है। तो ये जो मैंने ये पर, आ, लाइन ड्रॉ की है वो अभी फोर रेडियस की, तो उसकी आउटसाइड का जो है वो सारे पॉइंट आएगा, ये रीजन हो गया। तो देखो ये मैग्नीफाई हो गया, ये छोटा सा था, ये अभी देखो बड़ा हो गया। सो मैग्नीफिकेशन में बस यही करना है। ओके, और एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि <clears throat> यहाँ पे क्या दिया हुआ है, देखो determine the region in the W plane. So W plane के अंदर हमें रीजन फाइंड करना है, मतलब ये वाला, ये जो डॉटेड लाइन, ये डॉटेड जो रीजन है ना वो।
In the W plane into which the triangle bounded by the lines. तो हमें ये कंडीशन दी है इन जेड प्लेन के अंदर। तो पहले हम उसको ड्रॉ करेंगे, देखो कंडीशन के हिसाब से। तो कैसे ड्रॉ करेंगे, तो पहले क्या दिया हुआ है, x equal to zero. So Z plane के अंदर हम फिगर ड्रॉ करेंगे तो ये जेड प्लेन है, तो क्या आएगा, x आएगा एंड y आएगा, राइट। अब हमें पहले क्या करना है, x इक्वल टू जीरो। तो x इक्वल टू जीरो कहाँ पे होगा, ऑलवेज y एक्सिस पे। सो x इक्वल टू जीरो की लाइन क्या हो जाएगी हमारी, ये y एक्सिस, गेटिंग। तो ये x इक्वल टू जीरो की लाइन हो गई, ये y एक्सिस। दूसरा क्या है, y इक्वल टू जीरो, तो y कहाँ पे जीरो होगा, ऑब्वियसली x पे होगा। तो y equal to zero that means x axis itself, getting. So ये उसकी हो गई, ये x इक्वल टू जीरो की हो गई। अब दूसरी क्या है, x plus y equal to one. तो एक लाइन दी हुई है ये। अब ये लाइन कहाँ से पास होगी, वन वन में से पास होगी। ओके, हम y इक्वल टू जीरो रखेंगे तो x कितना मिलेगा, वन, और x जीरो रखेंगे तो y इक्वल टू वन मिलेगा। सो x एंड y में दोनों पे पॉइंट क्या है, ये देखो वन वन है ये। सो ये दो पॉइंट में से पास होगी ये लाइन। तो ये लाइन हो गई x plus y equal to one की। तो उसका जो रीजन है ये तीनों का जो है मिला हुआ, देखो कंबाइन, वो क्या हो जाएगा, ये डॉट मैंने बताया पर्पल कलर के, देखो ये <coughs> तो ये रीजन दिया हुआ है। कहाँ से हमने फाइंड किया, ये तीन कंडीशन दी है वहाँ से, कौन से प्लेन में, तो कि भाई जेड प्लेन में ये दिया हुआ है। अब हमें यही रीजन को डब्लू प्लेन के अंदर हमें ट्रांसफॉर्म करना है। सो ट्रांसफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है, देखो W equal to four J, जो लास्ट एग्जाम्पल में था वही दिया हुआ है, राइट। सो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पहले W की जगह पे u प्लस आयोटा v रखेंगे एंड z की जगह पे क्या रखेंगे, x प्लस आयोटा y यहाँ पे रखा हुआ है। Then real and imaginary part को कंपेयर करेंगे तो हमें ये मिलेगा, जैसे हमने प्रीवियस एग्जाम्पल में मिले था वैसे ही। सो you and we मिल गए। वहाँ से हम क्या करेंगे, x एंड y का इक्वेशन लिखेंगे u एंड v के फॉर्म में। तो ये इजी लिख सकते हैं, x इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, फोर को यहाँ पे लेके जाओ तो डिनोमिनेटर में आएगा, तो x equal to u by four and y equal to क्या लिख देंगे हम, v by four. तो इतना तो सेम ही है, सभी में हम ट्रांसफॉर्मेशन में करते ही है। अब देखना है ये तीनों कंडीशन जो है ना वो किसके लिए दी है, जेड प्लेन के दिए। अब हमें फाइंड आउट करना है वो तीनों कंडीशन डब्ल्यू प्लेन के लिए क्या आता है यू एन वी के फॉर्म में। तो देखो पहले क्या है, x इक्वल टू जीरो, तो देखो x इक्वल टू जीरो होता है तो यहाँ पे जीरो रखे तो u इक्वल टू क्या मिलेगा हमें, जीरो। तो ये w की कंडीशन आ गई w प्लेन के अंदर, u इक्वल टू जीरो आ गया एक।
अब देखो दूसरा y इक्वल टू क्या है, जीरो। तो देखो y इक्वल टू जीरो रखेंगे तो v इक्वल टू क्या आएगा, जीरो आएगा। सो ये, ये आप नहीं लिखोगे तो चलेगा, ये जो है लिखा map on to the line u equal to zero, ये नहीं लिखोगे तो चलेगा, हमें फिगर तो बतानी ही है। ओके, सो दूसरा क्या है, x plus y equal to one. अभी ऐसा कोई इक्वेशन आ गया ना, x एंड y मतलब, अ, मिक्स आ गए, तो वहाँ पे क्या करना है, x एंड y की वैल्यू जो हमने फाइंड की वो हमें रख देनी है, तो u एंड v के फॉर्म में इक्वेशन मिल जाएगा। तो x plus y equal to one है, तो यहाँ पे x इक्वल टू क्या है, u by four, तो वो रख दिया, प्लस y इक्वल टू क्या है, v by four, तो v by four रख दिया इक्वल टू वन। तो देखो ये फोर यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो राइट साइड जाएगा, तो वन इंटू फोर फोर हो जाएगा, इक्वेशन क्या मिलेगा, u plus v equal to four. तो ये भी एक लाइन मिल गई हमें। ओके, तो ये तीनों कंडीशन हमें मिल गई। ये जो दी हुई है x equal to zero, y equal to zero, x plus y equal to one, वो जेड प्लेन के लिए दी है, वो ऑलरेडी हमने ड्रॉ कर रखा है। हमें एक्चुअली उसका मैपिंग करना है डब्ल्यू प्लेन के अंदर, तो यू एंड वी के फॉर्म में हमें सब कुछ चाहिए, राइट। तो वहाँ से हमने फाइंड किया, पहला क्या है, u equal to zero. So W plane के अंदर आप ड्रॉ करोगे तो पहला एक्स एक्स की जब क्या लिखेंगे, यू, और ये क्या लिखेंगे यहाँ पे, वी लिखेंगे, राइट। तो ये हमने लिख दिया। एक्चुअली मैं यहाँ पे ड्रॉ करके बताता हूँ, ये यू बाद में ड्रॉ करते चलो, u equal to zero line है। अब u इक्वल टू जीरो मतलब u कहाँ पे जीरो होगा, v पे। तो ये जो v लाइन है वो हमारी क्या हो जाएगी, u इक्वल टू जीरो। अब नेक्स्ट है v इक्वल टू जीरो ड्रॉ करना है, तो v इक्वल टू जीरो कहाँ पे रहेगा, u पे ऑलवेज। तो ये क्या हो गई, v इक्वल टू जीरो की लाइन, और ये u plus v equal to क्या हो जाएगा, फोर। तो ये u and y axis, uh, sorry, u and v axis जो है वहाँ पे जो फोर पॉइंट होगा वो उसमें से पास होगी, क्योंकि हम v इक्वल टू जीरो रखेंगे तो u कितना आएगा, फोर आएगा, और, uh, u इक्वल टू जीरो रखेंगे तो v इक्वल टू क्या आएगा, फोर आएगा। सो दो पॉइंट मिलेंगे, वो कौन से मिलेंगे हमें, zero four and four zero, u and v के लिए, राइट। सो इजी है एक्चुअली। uh, कैसे लिखेंगे उनको, यहाँ पे फोर होगा, यहाँ पे फोर, तो देखो ये लाइन आ जाएगी u plus v equal to four की। सो हमारा जो रिक्वायर्ड जो रीजन है, ये तीनों का जो कन्फाइन जो आता है ना ये, ओके, कॉमन रीजन, ये तीनों लाइन का, तो ये रीजन आया, ये बताना ज़रूरी है, राइट। तो देखो यहाँ पे ये ए बी लिखा है तो यहाँ पे क्या लिखा है, ए डैश बी डैश। ये आपको बताना है तो बता सकते हो, बताओ तो अच्छा है, नहीं बताओ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन हमारा ये जो मेन एरिया है, अब देखो सेम रहा, ये ट्रायंगल दिया था तो ये ट्रायंगल ही रहा ना, सेम ही रहा, लेकिन क्या हो गया, बड़ा हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फोर दिया है मैग्निफिकेशन फैक्टर। सो फोर मतलब वन से ज़्यादा हो गया, वन से ज़्यादा होता है तो हमारा जो है ट्रांसफॉर्मेशन इमेज वो बड़ी ही मिलेगी। ओके, सो ये दो एग्जाम्पल हमने देखा कौन से ट्रांसफॉर्मेशन के लिए मैग्निफिकेशन। अब रोटेशन एक बाकी है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Okay, with example.